हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घर में होंगे। तो आज के वीडियो में आप लोगों को सूट की कटिंग बताने वाली हूँ, तो जिसके लिए मैंने ये सूट ले लिया है। और देखिए, जब भी कोई भी सूट होता है तो उसका इस तरीके से जॉइंट होता है, तो उसको आप अगर उसमें कच्चा धागा दिया हुआ होता है तो आप उसको थोड़ा सा खोलेंगे तो वो खुल जाता है आसानी से। और उसके बाद अगर आपका नेक जो है डिज़ाइनर है तो आपको सेंटर रखते हुए उसको फोल्ड करना है। तो मैंने इसका पूरा सेंटर कर लिया। उसके बाद इसकी जो लंबाई थी मुझे छत्तीस चाहिए थी, लेकिन ये जो बहुत लंबा था ये तो ये चालीस के करीब आ रहा था, तो इसलिए मैंने जो इसका इसके नीचे भी बॉर्डर था उस बॉर्डर को मैंने ऊपर की साइड फोल्ड कर दिया ताकि वहाँ पे मैं सिलाई लगा लूँ। तो आपका भी अगर इसी तरीके से हो तो आप उसको ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपका नॉर्मली जो हमारे नॉर्मल साइज़ होता है उनका चौदह ही आता है, जो तीरे होते हैं वो, तो हमें यहाँ पे सात पे निशान लगा लेना है। और अगर किसी के एक्स्ट्रा है तो आप जिस कुर्ती की जो मैंने नेप कैसे ले वो वाली वीडियो डाली हुई है, तो आप उस वीडियो में देख लें कि किस तरीके से हम ले सकते हैं। तो जिसका जितना हो आप उसके हिसाब से लेके भी आसानी से अपने सूट की कटिंग कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी फिटिंग के साथ ये रेडी होता है। उसके बाद हमें नीचे से भी सात इंच पर ही निशान लगा लेना है अपने आर्म होल्स का। और उसके बाद इन दोनों निशान को बीच से जब हम यहाँ से लगाते चेस्ट का, ये भी हमें इतना ही लगाना है। इसके बाद दोनों को मिला देंगे और इसके अंदर आपको एक इंच के करीब हमारा जो आगे वाला पार्ट होता है उसमें हम आधे इंच के करीब देते हैं गोलाई, आधे या एक इंच तो आप दे ही दें। और उसके जो बैक वाला होता है उसमें आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा देनी होती है, तो वो चीज़ आपको देख के भी क्लियर हो जाएगी। और यहाँ पे जितना भी हमारा चेस्ट आती है, आपकी जितनी भी छाती है, उसके हिसाब से आप इंची टेप को भी फोल्ड करके कर सकते हैं। जैसे अगर आपकी छत्तीस है तो आप उसको फोल्ड करेंगे तो इसी तरीके से आप फोल्ड करेंगे तो चार हिस्सों में आपको इंची टेप को फोल्ड करना है और फिर आपका जो नेप है वो आ जाएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, या फिर आप जो अपना अंदाज़ा लगा के भी कर सकते हैं, जैसे कि भाई कितना आपका नेप है तो उस हिसाब से भी आप कर सकते हैं। इसके बाद पूरा नेप जो हमारा होता है वो इसी तरीके से हमें करना होता है। और जो चाक होते हैं हमारे ढूंगे हिप के पास जो होता है ना, जहाँ पे हम सेंटर पॉइंट होता है, जहाँ पे हम पक्की जो सिलाई है वो लगाते हैं, तो वहाँ तक का जो नेप होता है उसको बोलते हैं, एक्चुअली में उसको चाक बोलते हैं। तो चाक आप लगाएं, तेरह के करीब तो सब लोग लगाते ही हैं, तो आप तेरह लगाएं, फिर ज़्यादा लंबे हैं तो चौदह लगा लें, तो बारह, साढ़े बारह या तेरह अच्छे से आ जाता है। उसके बाद मैंने ये पूरी जो कुर्ती थी मेरी कट कर लिया, आप देख सकते हैं। और नीचे जो मेरा ये पीछे वाली कुर्ती है, एक्चुअली में नीचे वाला पार्ट है ये, पहले वाली कुर्ती मैंने कट कर लिया आगे वाला पार्ट और पीछे वाला पार्ट है, तो पीछे वाला जो पार्ट है उसमें नीचे की तरफ इतना जो कपड़ा है वो मुझे जितना मैंने निशान लगाया इतना मैं कट कर लूँगी। उसके बाद तुरपाई में आ जाएगा मेरा। तो इसी तरीके से मैं इसको भी कट कर लूँगी और आप इसको रख के आसानी से अपनी जो कटिंग है वो कर सकते हैं, या फिर आप अपनी कुर्ती भी इसके ऊपर रख के और फिर निशान लगा लें, और फिर अगर थोड़ा बहुत कम बत्ती आपको लगे तो उससे भी आप सही कर सकते हैं। इस तरीके से हमें इसको कट कर लेना है।
ये आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से मैं कट कर रही हूँ। और चेस्ट क्या जितना भी आपकी चेस्ट आए उससे अगर आपकी सीधी सीधी आती है तो आपको सीधा नहीं लगाना है, आपको हल्का सा कर्व टाइप में देना है और उसके बाद आपको ये निशान लगा। आप देख पा रहे होंगे कि मैंने चेस्ट का निशान है जो मेरा सीधा आ रहा था, लेकिन मैंने उसको हल्का सा कर्व में दे के और उस टाइप से किया है। उसके बाद कमर वगैरह का मैंने ऐसे ही किया है और फिर जो मेरे बैक में ये पीछे का एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैं कट कर दूँगी और बाकी जितना भी मेरा आगे का पार्ट है उतना ही मुझे फोल्ड करके ये हो जाएगा। इस तरीके से मेरा जो सूट है वो रेडी होगा। तो आप इसी तरीके से कर सकते हैं। आशा आप लोगों को मेरा वीडियो समझ में आएगा। एक्चुअली में कैमरे का थोड़ा प्रॉब्लम है तो इस तरीके से मैं बना पाई, वैसा मैंने कोशिश की, पूरी कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझा पाऊँ। और उसके बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें आर्मोल्स की जो छटाई वो करनी है। हल्का सा ही बस हमें अंदर की साइड लेना है, आपको कंधे नहीं छोटे करने हैं किसी भी पार्ट के, कंधे दोनों के सेम होने चाहिए। बस अंदर की साइड थोड़ी सी गोलाई देनी होती है जो कि हम बाजुओं में भी देते हैं। तो इसी तरीके से आपको करना होता है। ये देख सकते हैं आप आर्मोल्स में मैंने थोड़ी सी गोलाई दी हुई है। उसके बाद मेरी जो कुर्ती कटिंग है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इस तरीके से आप भी कर सकते हैं आसानी से अपने घर पर। तो आप लोग भी इसी तरीके से अपनी जो कटिंग होती है उसको कीजिए। और मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करें। इसके बाद आप बैक पार्ट ले, जो आपके कुर्ती का बैक पार्ट है उसको ले लीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है कि आपके जो कंधे हैं उसमें से ऊपर से आपको नौ इंच के करीब नाप लेना है और नौ इंच जहाँ पे आए वहाँ पे आपको एक मार्क कर देना है। उसके बाद जो आपकी फोल्डेड साइड है ना उस साइड से आपको तीन या साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है और फिर वहाँ पे भी एक मार्क कर देना है। उसके बाद नीचे से आपको आठ इंच पे नापना है। आपको इतना रखना है कि आपकी छाती और जो कमर है, है एक्चुअली में हिप के पास तो नहीं जाना चाहिए, लेकिन हाँ आपको आठ इंच के करीब पे यहाँ पे ये निशान लगाना है और यहाँ पे एक सिलाई आपको दे देनी है। दोनों साइड में आप ये सिलाई दे देंगे। जैसे अगर अगर हमने फोल्ड किया हुआ है, देखिए ये हमारा जो बैक पार्ट है ये है और इसमें ये निशान जो है मैं इसको नीचे भी अच्छे से इसको इस निशान को लगा दूँगी। आप बैक वाली कुर्ती में ये जो सिलाई लगाएँगे ना तो इससे आपकी जो फिटिंग है वो बहुत अच्छी बन के आती है और इससे हमारी जो कुर्ती की फिटिंग है वो बहुत अच्छे से आएगी और आप जब पहनेंगे तो बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको थोड़ा आपकी कमर जो है वो अंदर है या फिर चेस्ट ज़्यादा है या फिर ढूँगे ज़्यादा है तो इस तरीके से आपका मैनेज हो जाता है। तो इस तरीके की सिलाई आप डालेंगे तो उससे आपका जो है अच्छे से फिटिंग बैठ जाती है। तो इस तरीके से आप देखिए जो मैंने ये नीचे निशान लगाए हुए हैं दूसरे वाले पल्लू पे, वो मैं इसी तरीके से मिला लूँगी। आशा है आप लोगों को मेरा वीडियो समझ आ रहा होगा। तो इसी तरीके से मिला लेना है हमें, कुछ इस तरीके से करते हुए हमें इसको मिला लेना है। और जब आप इसको एक्चुअली में आप जब आप इसको स्टिच करोगे ना तो और भी आसानी से हो जाएगा ये।
तो इसी तरीके से हमें करना और जो हमारा ये बीच में कमर का नेप है ना तो हमने जैसे चाक जो हमारे तेरह लिए थे तो आपको बीच में से उसको फोल्ड करना है और साढ़े छः के करीब आपको अपनी जो यहाँ पे छाती का जो निशान होता है वो कर देना। और उसके बाद आप इस तरीके से छोटे छोटे से कट लगा देंगे तो आपको इजी रहेगा समझने में कि हाँ यहाँ पे हमारा कमर का है और यहाँ पे हमारा चेस्ट का है। तो ये कट इसलिए मैं लगा रही हूँ यहाँ पे, आप भी इसी तरीके से कट लगा लें। और मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है तो आप दो इंच के करीब तो एक्स्ट्रा कपड़ा रखिए ही। मैंने इसलिए रखा है क्योंकि जब हम किसी और को भी कुर्ती देते हैं या फिर ख़ुद भी मोटे पतले होते रहते हैं तो फिर हमें दिक्कत नहीं आती, उसको हम लूज़ कर सकते हैं आसानी से। और ये देखिए, ये बाजू का मेरे पास कपड़ा है तो ये बाजू मैं सिंपल ही आपको कट करना बता रही हूँ। आपके पास जितना भी कपड़ा आपको फोर फोल्ड में कर लेना है, ये मेरे पास फोर फोल्ड में ही कपड़ा है। तो इस तरीके से इसको आपको कट कर लेना है और कट करने के बाद आपको जो हमारे आर्मोल साइड होती है, उस साइड से आपको बाजू लेनी है, दस इंच के करीब आपको ले लेनी है। और उसके बाद जो आपकी लंबाई है वो जितनी भी आपकी है, मेरे पास यहाँ पे सोलह इंच की थी शायद मेरी तो मैंने इतनी ही ले ली। उसके बाद आपको हल्की सी गोलाई देते हुए अपना जो बाजू है वो कट करनी है। और इस तरीके से आप बाजू कट करेंगे तो आपकी बाजू काफ़ी अच्छे से बैठती है और सिंपल तरीका बताया मैंने ये बिल्कुल। और हर एक का तरीका अलग अलग होता है, कट करने का, सिलने का, सबका तरीका अलग होता है। मेरा ये तरीका तो मैंने आपको इस तरीके से बताया है। कोशिश तो यही की है कि आपको अच्छे से समझाऊं और इजी तरीके से बताऊं, तो इसलिए थोड़ा इजी तरीका बताया है। आशा है आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आ रहा होगा। तो इस तरीके से हमें कर लेना है। देखिए हमने जो हमारी बाजू वो भी कट कर लिया इस तरीके से। इसके बाद हमें जो आगे वाले पार्ट होते हैं उन दोनों पार्ट्स की थोड़ी सी छटाई जो होती है वो कर देनी है। हल्की सी आप छटाई कर दें इस तरीके से, हल्की सी हम छटाई कर देंगे इसकी। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से हमें लेना है दो पार्ट और नीचे से नहीं कट करना है वरना आपकी जो बाजू है वो छोटी आ जाती है, तो नीचे से नहीं करेंगे, हल्का सा बस हमें बीच बीच में से ही इसको करना है। तो जो कि हमने अपने आर्म होल्स में जब सूट की आर्म होल्स में हमने कटिंग की थी तब भी हमने यहाँ पे छटाई दी थी ना, तो वो इसीलिए होता है कि यहाँ पे भी और यहाँ पे भी छटाई देते हैं तो अच्छे से जो हमारे आर्म होल्स है अच्छे से बैठते हैं, खिंचते नहीं हैं और चुन्नट नहीं पड़ती वहाँ पे, तो अच्छे से बैठ जाते हैं। और इस तरीके से आप अपनी बाजू भी कट कर सकते हैं। एकदम आसान तरीका बताया मैंने आपका। और ये देखिए मेरी जो कुर्ती की कटिंग है और बाजू की कटिंग है वो एकदम रेडी है। आप भी इसी तरीके से कट करिएगा। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे सपोर्ट ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। आगे कोशिश करूँगी आगे आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आती रहूँ। आप इस तरीके से देखिए ये बिल्कुल फिट बैठेगा और इसकी जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छे से आएगी। तो आप भी इसी तरीके से करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।